दोस्तों नमस्कार। अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इनकम टैक्स का कोई नोटिस अच्छा भी हो सकता है तो आप नेचुरली मेरी बात का खंडन करेंगे और कहेंगे अनूप जी कैसी बात करते हैं, क्या कोई इनकम टैक्स का नोटिस अच्छा भी हो सकता है? नेचुरली मुझे भी आपकी बात को मानना पड़ेगा कि हाँ साहब, कैसे कोई इनकम टैक्स का नोटिस अच्छा हो सकता है। इसके बावजूद मैं आपको ये कहना चाह रहा हूँ कि सेक्शन 148A के नोटिस जो आ रहे हैं, हालाँकि वो किसी खतरे के निशान की ओर आपको इशारा करते हैं, पर 148A का नोटिस अपने आप में एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी भी है। क्यों? अब तक दोस्तों जो एक व्यवस्था चलती थी वो ये थी कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट धारा 148 में एक नोटिस देता किसी करदाता को और ये कहता कि साहब हमारे पास इंफॉर्मेशन है, आपकी कोई इनकम एस्केप्ड असेसमेंट रह गई है, ऐसा रीजन टू बिलीव है, आप अपनी रिटर्न भरिए। करदाता बेचारा सहम जाता, अरे साहब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट के पास ऐसी कौन सी सूचना आ गई कि मेरी कोई इनकम एस्केप्ड असेसमेंट है, उसे पता नहीं चलती वो सूचना। लेकिन वर्ष 2021, बजट 2021 से व्यवस्था में चेंज आया और संसद ने यह व्यवस्था कर दी, एक नया सेक्शन 148 है इनकम टैक्स एक्ट 1961 में इंसर्ट करके कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट करदाता को बताएगा कि आपकी ये सूचना हमारे पास किसी ईयर की है जिससे पता चलता है कि आपकी इनकम एस्केप्ड रही, यानी आपकी इनकम टैक्स नहीं हुई, तो बताइए आप ये सूचना सही है या गलत है। बहुत बड़ी बात है कि एक परिवर्तन आया कि आयकर विभाग करदाता के साथ सूचना शेयर कर रहा है। अब करदाता अपना पक्ष रखेगा कि हाँ साहब ये सूचना सही है, गलत है, या मैंने टैक्स दे दिया या नहीं दिया। तो इस वजह से दोस्तों मैं प्राइमा फेसाई सेक्शन 148 ए के नोटिस को किसी भी करदाता के लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी या सुनहरा अवसर मानता हूं। अब इस सुनहरे अवसर का प्रयोग कैसे करना है, इस नोटिस के कंटेंट क्या है, इसकी प्रक्रिया क्या है, ऑनलाइन इसका कैसे रिस्पॉन्स करना है, और कुछ गलतियां जो करदाता कर सकते हैं 148 ए के नोटिस में या कर देते हैं वो ना हो, उनके लिए भी आपको सतर्क करना चाहता हूं। तो इस वीडियो के थ्रू यही सारा कंटेंट लेकर के मैं CA Anoop Bhatia आपके समक्ष हाजिर हूं। आइए दोस्तों आगे की चर्चा पे बढ़ते हैं। दोस्तों सीधे आपको लिए चलता हूं section 148 A bare act provision पर कि इनकम टैक्स एक्ट 1961 में ये जो सेक्शन 148 ए इंसर्ट हुआ, इसने ऐसी क्या व्यवस्था की, और हमें एक एक क्लॉज बड़े ध्यान से समझना है ताकि यदि हमारे पास या हमारे किसी जानकार के पास ऐसा नोटिस आया हो तो उन्हें उसको कैसे अटेंड करना है। Conducting enquiry, providing opportunity before issue of notice under section 148। तो ये सेक्शन 148 ए का टाइटल है। अब 148 ए कहता क्या है दोस्तों, देखिएगा, द असेसिंग ऑफिसर शेल, यानी ये प्रक्रिया मस्ट है, असेसिंग ऑफिसर शेल, एओ इसमें इसको फॉलो करने में चूक नहीं कर सकता। अब आपको एक मैसेज दे रहा हूँ साथ के साथ, आपको जहाँ भी लगे पूरी 148 ए की प्रक्रिया का उल्लंघन हुआ है कहीं पर भी, तो आप पर जो भविष्य में 147 का असेसमेंट होगा आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। ये एक पक्की बात आपको मेरे से यहाँ लेनी है। Assessing officer shall before issuing any notice under section 148, 148 148 का नोटिस क्या है दोस्तों? वो नोटिस तो असेसी से रिलेवेंट असेसमेंट ईयर की रिटर्न माँगता है, और 148 ए का नोटिस क्या है वो हम समझ रहे हैं, और 148 ए का नोटिस जरूरी है 148 से पहले ये भी समझ रहे हैं। तो AO shall before issuing any notice under section 148 conduct any enquiry. अब एओ कंडक्ट कर रहा है साहब कोई इंक्वायरी, यानी असेसिंग ऑफिसर एक इंक्वायरी कंडक्ट कर रहा है, यदि उनको जरूरत होती है तो if required with the prior approval of specified authority. ऐसा नहीं है कि वो अपनी मर्जी से कोई इंक्वायरी करे, उनको अपनी सीनियर अथॉरिटी की से सी I T वगैरह की अप्रूवल लेकर के काम करना पड़ता है। With respect to the information which suggest that the income chargeable to tax has escaped assessment. तो हर कर निर्धारण अधिकारी के पास में जो जुरिस्डिक्शन पैन होते हैं उनसे उनके पास में फिल्टर होके इंफॉर्मेशन आती है जो उन्हें यह सजेस्ट करती है कि करदाता की इनकम पर टैक्स लगना था पर वो लगा नहीं, करदाता की इनकम टैक्स होने से बच गई। तो अब करदाता एक इंक्वायरी करेगा, ऐसी व्यवस्था सेक्शन 148 ए क्लॉज ए में की गई। अब अगला क्वेश्चन आया, भाटिया जी ये कौन सी इंफॉर्मेशन होती है जो सजेस्ट करती है इनकम टैक्स डिपार्टमेंट को कि income chargeable to tax escaped हो गई असेसमेंट होने से? ये तो आपने मेरे से लाख पते की बात करी दोस्तों। आइए इस पर एक विशेष डिस्कशन आगे करता हूँ। तो दोस्तों बात कर रहा हूँ information which suggest that the income chargeable to tax has escaped assessment. क्या इस शब्दावली का भी, क्या इस वाक्यांश का भी कोई अर्थ हो सकता है? यस सर, इसका अर्थ दिया गया है सेक्शन 148 के एक्सप्लेनेशन 1 में दिया गया है। As per explanation 1 to section 148, the information which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment means, इसमें क्या-क्या इंफॉर्मेशन, क्या-क्या सूचनाएँ शामिल होगी, आपको एक एम्बिट समझने को मिलेगा। Any information in the case of assessee for the relevant assessment year in accordance with risk management strategy formulated by the board from time to time. Board का मतलब है दोस्तों यहाँ सीबीडीटी, और CBDT time to time risk management strategy बनाती है जिससे वो केसेस को फिल्टर करती है। किसे किसी व्यक्ति ने रियल एस्टेट बेची, रिटर्न नहीं भरी, किसी व्यक्ति ने शेयर मार्केट के ट्रांजैक्शन किए, एफ एंड ओ के ट्रांजैक्शन किए, रिटर्न नहीं भरे, किसी व्यक्ति ने रिटर्न भरी पर कोई इनकम ही नहीं रिपोर्ट करी, सपोज किसी व्यक्ति ने सैलरी रिटर्न भर दी, सेविंग बैंक का 2 लाख का ब्याज ही नहीं दिखाया। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन हो सकती है जिससे डिपार्टमेंट का बिलीफ बनता है कि हाँ साहब असेसी की इनकम एस्केप्ड रही है, टैक्स नहीं दिया।
Any audit objection to the effect that assessment in the case of assessee for the relevant assessment year has not been made in accordance with provision of this act. Income tax department की इंटरनल ऑडिट टीम होती है, उनकी एजी ऑडिट भी होती है दोस्तों। तो वहाँ पर अगर कोई एक असेसमेंट हुआ हो ऑलरेडी और फर्दर ऑडिट में ऑब्जेक्शन आ जाए कि करदाता की ये इनकम को तो आपने टैक्स ही नहीं किया, ये डिडक्शन गलत दे दिया, तो उसको भी वो information suggest that income escaped assessment मानते हैं। Information received under an agreement referred to in section 90 और 90 ऑफ the act. बहुत से नॉन रेजिडेंट्स पर इन दिनों नोटिस आ रहे हैं या रेजिडेंट पर ये नोटिस आ रहे हैं कि एज अ रेजिडेंट मैं मान लीजिए यूएस गया, वहाँ पर 10 लाख रुपए कमाए और यूएस अथॉरिटी ने इंडियन अथॉरिटी के साथ इंफॉर्मेशन शेयर करी कि साहब ये इंडियन पासपोर्ट होल्डर है Anoop Bhatia है, यूएस आया था 10 लाख कमा गया, या इसने यूएस में बैंक खाता खोल रखा है, तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जानना चाहेगा भाटिया जी आपने ये इंफॉर्मेशन हमसे शेयर की या नहीं करी। Any information made available to the assessing officer under the scheme notified under section 135A। ये एक सेक्शन विशेष रूप से लाए थे कि एक स्कीम 135A में, जिसे आप ई वेरिफिकेशन स्कीम भी बोलते हैं, कि ई कैंपेन की स्कीम डिपार्टमेंट लेकर के आया कि ई कैंपेन में बहुत सारे लोगों से ऑलरेडी कंप्लायंसेस कराए, पर कुछ लोगों ने कंप्लायंस नहीं किए, तो वो नॉन कंप्लायंस 148A का बेसिस बनेगा। Any information which requires action in consequence of order of a tribunal or a court, के आईटीएटी ने, हाई कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने कोई ऑब्जर्वेशन दिए कि साहब इस करदाता की तो इनकम टैक्स होनी थी या ये असेस होने से रह गया, तो इंफॉर्मेशन के बेसिस पर डिपार्टमेंट असेसमेंट के लिए मूव कर सकता है। यहाँ आपको ये बात समझ में आई कि अच्छा क्या-क्या बेसिस हो सकता है जिस पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट फिर शुरू करता है अपनी कार्रवाई किसी करदाता की असेस नहीं हुई इनकम को असेस करने की। तो दोस्तों पुनः आपको सेक्शन 148A के क्लॉज बी पे ला रहा हूँ। पहले क्लॉज ए पढ़ा था कि AO shall conduct an enquiry, ठीक है, उसको जरूरत लगता है तो वो इंक्वायरी करे। अब इंक्वायरी करने के साथ साथ एओ को करना क्या है, he is to provide an opportunity of being heard to the assessee. अब आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी का मौका शुरू हो रहा है कि आपको सुनवाई का मौका दिया जा रहा है। कैसे? बाय सर्विंग अपॉन हिम, आप पर सर्व किया जाएगा। क्या सर्व किया जाएगा? A notice to show cause within such time as may be specified in the notice, being not less than 7 days and but not exceeding 30 days. 7 दिन से लेकर 30 दिन के पीरियड का आपको नोटिस मिलेगा कि 7 दिन से 30 दिन में जो नोटिस में अवधि निश्चित होगी उसके अंदर आपको जवाब देना है, और ये नोटिस आप पर सर्व करना जरूरी है। अगर ये नोटिस सर्व नहीं होगा तो पूरी प्रक्रिया आगे सेक्शन 147 148 इनवैलिड होगी, इसलिए नोटिस का सर्व होना बहुत जरूरी है। तो इन दिनों बहुत सारा चर्चा ये भी चलती है कि क्या किसी असेसी के लॉगिन में एक नोटिस भेज देने से क्या वो नोटिस की सर्विंग हो गई। इस पर फैक्चुअल मैट्रिक्स पर बेस्ड होकर के अलग-अलग इंटरप्रिटेशन आ सकती है। पर प्राइमा फेसा यदि मैं मान लूं कि आप अपने लॉगिन से रिटर्न भरते हैं, 26 एएस डाउनलोड करते हैं, 143(1 की इंटीमेशन रिसीव करते हैं, तो क्या फिर उसी लॉगिन से आप सेक्शन 148A का नोटिस नहीं देख पा रहे? इस बात को डिपार्टमेंट मानता नहीं है। और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट 148A का नोटिस आपकी मेल पर भी भेजता है, तो आपको मेल बॉक्स भी चेक करना है समय-समय पर। यह भी चेक करना है कि ऑनलाइन आपके पोर्टल में कौन सा मेल आईडी है। अगर वो आपके मेल आईडी आपके सीए का डला है तो मैं बोलूंगा नहीं साहब अपना खुद का मेल आईडी डाल के रखिए। तो कहने का तात्पर्य यह है सर कि एओ 148A की इंक्वायरी में आपको सुनवाई का मौका देगा on such time as may be extended by him on the basis of an application in this behalf as to why notice under section 148 should not be issued on the basis of information which suggests that income chargeable to tax has escaped assessment in his case for the relevant assessment year and results enquiry, results of enquiry conducted if any as per clause. अब कैसी इंक्वायरी होती है? उनके पास में तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन आती है। आपने जी क्रेडिट कार्ड के ट्रांजैक्शन किए 50 लाख के, आपने खाते में कैश जमा करा लिया 25 लाख रुपए, आपने कोई रियल एस्टेट खरीदी या बेची और आईटीआर ही नहीं भरी। एक तो आईटीआर नहीं भरना दोस्तों, मैं कहना तो नहीं चाहिए, पर अपने देश में बहुत बड़ा गुनाह हो रहा है, क्योंकि डिपार्टमेंट ये कहता है कि आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन से तो ये लगता है साहब आप सेठ जी हो, लेकिन रिटर्न आप भरते नहीं हो। और इसीलिए मेरे जैसा सीए बार-बार लोगों को कहता रहता है हाथ जोड़ करके, भैया अपनी रिटर्न जरूर भरा करो, विशेष रूप से जब आपके फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हुए तो कोई लोग मेरे को कहते हैं भाटिया जी जब मेरी इनकम ही नहीं जा रही है, एक्सीड हो रही, बेसिक एग्जम्पशन से ऊपर रिटर्न क्यों भरूं? अरे सर वो तो आपका कहना सही हो सकता है, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन आपने 25 लाख खाते में नकद जमा करा लिया, आप कहने साहब इनकम ही नहीं है, डिपार्टमेंट कैसे मानेगा? आपने क्रेडिट कार्ड 50 लाख के ट्रांजैक्शन कर लिए, चाहे आपका क्रेडिट कार्ड किसी ने यूज कर लिया, डिपार्टमेंट कैसे मानेगा कि आपकी इनकम नहीं है? डिपार्टमेंट का पक्ष प्राइमा फेसाई सही है, तो मौके का फायदा उठाइए। आप पहले सतर्क नहीं थे, रिटर्न नहीं भरी, अब डिपार्टमेंट ने आपको बोला कि भैया हम आपको अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, आइए जवाब दीजिए उस इंक्वायरी पर जो हमने की थी और आपकी इंफॉर्मेशन ये है हमारे पास में, हम आपको बता रहे हैं, अब इस पर आपको क्या कमेंट करना है भाटिया जी, वो कमेंट करिए। तो मुझे कमेंट करने हैं, यानी आगे बढ़ करके अपना जवाब देना है। देखिए दोस्तों, जब डिपार्टमेंट ने इंक्वायरी करी, करदाता को एक नोटिस दिया, नोटिस सर्व करना जरूरी है, उसके बाद क्या होगा? करदाता ने रिप्लाई कर दिया, ऐसा मान लेते हैं, नहीं कर रहे तो वो मूर्खता है, करना है रिप्लाई।
Consider the reply of the assessee furnish. अब एओ को आपके रिप्लाई को ध्यान रखना है कि आपने क्या रिप्लाई किया। If any in response to the show cause notice refer to in clause B, कि अभी जो शो कॉज नोटिस आपको आया था ना कि क्यों ना आपके अगेंस्ट एक असेसमेंट 147 में खोले या 148 का नोटिस दे, अब आपके जवाब को एओ को ध्यान रखना है। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आपने जवाब दिया, एओ ने ध्यान नहीं दिया, तो आप पूरे प्रोसेस की वैलिडिटी को चैलेंज कर दें, तो जवाब देना है। अब आपने जवाब दे दिया, एओ ने जवाब को कंसिडर कर लिया, फाइनली एओ को क्या करना है, तो 148 ए का क्लॉज डी कहता है डिसाइड। एओ डिसाइड करेगा साहब, क्या डिसाइड करेगा? On the basis of material available on record, जो इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड पर आ गई, including the reply of the assessee, whether or not it is a fit case for issue of notice under 148। अब 148 ए के गोल्डन अपॉर्चुनिटी होने का टाइम आ गया। क्या टाइम आ गया? आपने एओ को सेटिस्फाई कर दिया कि साहब देखिए जो आपको इंफॉर्मेशन लग रहा है, मान लीजिए परचेज ऑफ प्रॉपर्टी का मैटर आया, मैंने रिटर्न नहीं भरी, 50 लाख की प्रॉपर्टी ली, तो डिपार्टमेंट सही है साहब 50 लाख की प्रॉपर्टी ले रहे हैं Anoop Bhatia, रिटर्न नहीं भर रहा। मैंने कहा साहब गलती हो गई, रिटर्न नहीं भरी, पर मेरी इनकम सपोज कम थी, मैंने लोन लेकर के वो प्रॉपर्टी खरीदी, या मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट दिया था और मैंने वो डॉक्यूमेंट सबमिट कर दिए। एओ ने देखा हाँ ठीक है, इन्होंने पिताजी की रिटर्न दे दी, पिताजी के बैंक खाते से इनके खाते में पैसा आया, ये प्रूव कर दिया, तो ठीक है, ऐसी परिस्थिति में अगले की इनकम तो थी 1.5 लाख, पर 50 लाख रुपए का गिफ्ट पिताजी से मिला जिससे प्रॉपर्टी खरीद ली, कोई दिक्कत नहीं है सर, ही मे ड्रॉप। पर उनको मैं यदि सेटिस्फाई नहीं कर पाया, मेरा जवाब संतुष्टि प्रदान करता नहीं है, तो फिर वो क्या करेंगे, by passing an order with the prior approval of specified authority. फिर उन्हें एओ को प्रायर अथॉरिटी से, मतलब सीनियर अथॉरिटी से अप्रूवल लेनी है, प्रायर अप्रूवल। फिर क्या करेंगे, within 1 month from the end of the month in which the reply referred to in clause C is received by him. ज्यादातर इन दिनों फरवरी के रिप्लाई चलेंगे, तो से फरवरी 2024 के अंत से 31 मार्च 2024 तक एओ अब क्या करेगा, और where no such reply is furnished within 1 month from the end of the month in which the time or extended time allowed to furnish a reply as per clause B expire, what he will do? He will decide. What he will decide on the basis of material available on record, including reply of the assessee, whether or not it is a fit case for issue of notice under 148 by passing an order. Now AO will pass an order under 148 A clause D. इस ऑर्डर से आपके केस का भविष्य तय होगा कि हाँ साहब अभी आपका असेसमेंट आगे चलेगा या ड्रॉप हो रहा है। ड्रॉप हो रहा है तो खुशियां मनाइए, पार्टी करिए, और नहीं हो रहा है तो मैं कहूंगा दुखी मत होइए, कोई दिक्कत नहीं है। अभी आपके चार्टर अकाउंटेंट के पास में जाने का टाइम है, टैक्स एडवोकेट के पास में जाने का टाइम है। मैं तो कहूंगा अभी नहीं, पहले ही जाना था, जैसे ही 148 का नोटिस आया, अपने टैक्स कंसल्टेंट के पास पहुंचिए साहब और उनकी सेवाएँ जरूर लीजिए। हो सकता है आपका अनूप जी आप तो अपनी दाल रोटी का जुगाड़ कर रहे हो। साहब इंसान तो मैं भी हूँ, दाल रोटी का जुगाड़ करूँगा, पर मैं अपने लिए नहीं, पूरे भारत, भारतवर्ष के चार्टर्ड अकाउंटेंट, पूरे भारतवर्ष के टैक्स एडवोकेट्स के लिए काम कर रहा हूँ और they are competent to file the reply in your case. Please don't take my words otherwise. Sir, किसी भी करदाता को इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की टेक्निकलिटी का अंदाजा नहीं होता और एक चार्टर्ड अकाउंटेंट, एक tax advocate, they are well equipped with the knowledge of these transaction जो आपने किए हैं कि उनका इनकम एस्पेक्ट क्या है। सपोज लोन लेना कोई गलती थोड़ी है, पर अगर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने आपके लोन लेने की क्रेडिट एंट्री को इनकम मान रखा है तो ये तो गलत है ना sir. Now CA knows, tax advocate knows how to reply it. Why not to use the professional services? वो कॉस्ट उनकी बहुत कम होती है सर एज कंपेयर टू जो हमारे को भुगतनी पड़ सकती है अगर हमारा मैटर खुल जाए और आगे अनाप शनाप एडिशन हो जाए। तो आप ये मत सोचिए मैं मार्केटिंग कर रहा हूँ, मैं तो सबके लिए मार्केटिंग कर रहा हूँ, अपने लिए बात नहीं करता दोस्तों। पर आपको ये सलाह जरूर दूँगा कि अपने टैक्स एक्सपर्ट के थ्रू ही काम करिए, जवाब दीजिए, ताकि सुनिश्चित हो कि हो सकता है आप 148 में अपना मैटर ड्रॉप कराएँ। दोस्तों एक चर्चा छोटी सी ये भी आपसे कर लेता हूँ कि मान लीजिए आप ये जानना चाहते हैं कि Anoop ji how and where to respond online और चेक भी कैसे करूँ कि क्या मेरे ऊपर कोई सेक्शन 148 ए का नोटिस तो नहीं आया। तो मान लीजिए आपने इनकम टैक्स की साइट पे लॉगिन किया तो मेरे जैसा सी आपको कहेगा साहब पेंडिंग एक्शन में जाइए और ई प्रोसीडिंग्स पर क्लिक करिए। बोला साहब इससे क्या होगा, आगे के लिए लिए चलता हूँ। जैसे ही आप ई प्रोसीडिंग पर गए, आपको फॉर your action में हो सकता है असेसमेंट प्रोसीडिंग अंडर सेक्शन 148 ए और रिलेवेंट असेसमेंट ईयर का इशारा मिल जाए, इस तरह से लिखा मिल जाए। जरूर नहीं असेसमेंट ईयर 20-21 ही होगा, किसी का 17-18 भी आ रहा है, किसी का 18-19 भी आ रहा है, किसी का और भी असेसमेंट ईयर डिफरेंट डिफरेंट आ रहे हैं। अब ये मैटर कब खुला देखिए, आपका पैन, आपका नाम, ठीक है। अब आपको नोटिस देखना है तो आप यहाँ जाकर के क्लिक करेंगे तो नोटिस दिखेगा। आपको लगता है मुझे किसी सीए को जोड़ना है जो मेरा यहाँ जवाब दाखिल कर सकता है, तो आप यहाँ पर अपने सीए को या टैक्स एडवोकेट को ऑफिशियली जोड़ सकते हैं। तो मान लीजिए आपने view notices for e proceeding में जब क्लिक किया तो अगेन आपको असेसमेंट प्रोसीडिंग, आपका पैन, आपका नाम, असेसमेंट ईयर, फाइनेंशियल ईयर, किस नोटिस कौन से रेफरेंस आईडी से आपको आ रहा है, नोटिस अंडर सेक्शन 148 ए है, नोटिस का नेचर क्या है, शो कॉज नोटिस अंडर 148 ए, कब इशू हुआ और रिस्पॉन्स डेट क्या है। अब आपको तय करना है भाटिया जी मुझे तो रिस्पॉन्स सबमिट करना है, तो यहाँ क्लिक करना है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट जगह हम पहुँच गए हैं जहाँ अब हमारे को सबमिट रिस्पॉन्स का टाइम आ रहा है। ध्यान दीजिए, मैं मान लेता हूँ कि आपने जो भी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने आपके साथ 148 के नोटिस में शेयर की है। देखिए 148 ए का नोटिस ऐसा नहीं है जहां आपको एस्टिमेट करना है, डिपार्टमेंट आपको बताएगा कि भाटिया जी आपने ये ट्रांजैक्शन किए जो हम पूछ रहे हैं, तो ठीक है, मैंने उन ट्रांजैक्शंस पर अब रिस्पॉन्स करना है। फॉर्चुनेटली पार्शियल रिस्पॉन्स का भी ऑप्शन है और फुल रिस्पॉन्स का भी ऑप्शन है, और आप अपना रिटर्न रिस्पॉन्स यहां पर दे सकते हैं। आपका रिस्पॉन्स यदि लंबा है और शब्दों की सीमा कम पड़ती है तो मैं कहूंगा सर रिटर्न में भी एक सबमिशन लगा सकते हैं। देखिए यहाँ click here to select categories for attaching document, यहाँ आप डॉक्यूमेंट भी अटैच कर सकते हैं। जैसे रियल एस्टेट परचेज सेल करी, शेयर मार्केट ट्रांजैक्शन किए, बैंक स्टेटमेंट अटैच करना है, थर्ड पार्टी कंफर्मेशन है, आप वो सब डॉक्यूमेंट सर यहाँ अटैच करके लगा सकते हैं। और मेरा मानना है जितने डॉक्यूमेंट आपके केस के फेवर के हों जरूर उनको लगाइए। शुरू में दोस्तों आपसे मैंने कहा था कि कुछ मिस्टेक्स, कुछ गलतियां जो करदाता सामान्यतः करते हैं 148 ए के नोटिस के रिस्पॉन्स में, वो भी आपके समक्ष रखूंगा कि कहीं आपसे गलती ना हो। इनकम्प्लीट इनएक्यूरेट इंफॉर्मेशन, आधे अधूरे सूचना डिपार्टमेंट को देना उन्हें मजबूर करता है कि आप पर 148 ए क्लॉज डी में एक ऐसा ऑर्डर पास किया जाए कि आपका फर्दर असेसमेंट 147, 148 में खोल दिया जाए। तो मेरा एक कहना है सर, जरा सा इस बात पे नजर दौड़ाइए कि आप पूरी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं या अधूरी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। Providing evidence in support of the claim, जो बात आप क्लेम कर, आपने बोला जी मैंने पिताजी से गिफ्ट लिया, तो क्या पिताजी से ली गिफ्ट डीड दी क्या? आपने बोला जी मैंने प्रॉपर्टी बेची लॉस हुआ, तो क्या आपने गिफ्ट डीड, अ, से बेचने की सेल डीड लगाई तो परचेज डीड भी लगाई क्या? उसे कैसे पता चलेगा असेसिंग ऑफिसर को कि आपको लॉस हुआ? Matching the data shared by income tax department with form 26 AS, ITR file, bank statement, registries. आप जो डेटा शेयर कर रहे हैं क्या आपने उसे अपने 26 एएस से, ऑलरेडी फाइल आईटीआर से, अपने बैंक स्टेटमेंट की सेहत से, अपने रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट से मिलान किया था क्या? टाइमलीनेस ऑफ रिप्लाई, बहुत से लोग तो इसी में चूक रहे हैं कि उनसे रिप्लाई टाइमली नहीं फाइल हो रहा। यहाँ डिपार्टमेंट की भी गलती है, वो बहुत कम समय देते हैं और उसकी वजह से अगर कोई असेसी मारा जाता है तो मैं उसके प्रति संवेदना रखता हूं। तो डिपार्टमेंट को प्रॉपर टाइम देना है और अगर टाइम दिया है उन्होंने आपको तो आप सुनिश्चित करिए कि उस टाइम में, या आपको अगर टाइम और चाहिए तो टाइम बढ़ाने की रिक्वेस्ट करिए ऑफिशियली ऑनलाइन पार्शियल रिस्पॉन्स में, और फिर अपने रिप्लाई को टाइमली फाइल करिए। ये नहीं करिए सर अभी करूंगा करूंगा, क्योंकि उनके पास 148 के प्रोसेस में डिपार्टमेंट के पास टाइम कम है, ईओ के पास, उन्हें भी कुछ फास्टनेस यहाँ पे रखनी है। तो आप ये मानिए कि आप लंबा समय नहीं मांग सकते उनसे, तो जल्दी तैयारी करिए। और last and the very important point, quality of reply sir, here your consultant would help you, कि वो टेक्निकली समझते हैं कि आपको 148 के नोटिस को कैसे रिप्लाई करना है। तो सुनिश्चित करिए कि आप एक क्वालिटेटिव रिप्लाई फाइल कर रहे हैं, ताकि बहुत संभव हो कि आपका 148 क्लॉज डी में एक ड्रॉपिंग का ऑर्डर पास हो कि आपकी असेसमेंट हम ड्रॉप करते हैं रादर देन असेसमेंट खोलते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों अगर आप इन गलतियों में न फंसें या ये बातों का ध्यान रखें तो आप पर एक असेसमेंट खुलने की जगह असेसमेंट ड्रॉप होने जैसा भी ऑर्डर आ सकता है। Now at the end, my dear friends, as I have already told you in this video कि साहब 148A के नोटिस को हल्के में नहीं लेंगे। ये एक मौका है, ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी वास्तव में है जो असेसी को अपना पक्ष रखने का मौका दे रही है। और यदि असेसी सिद्ध करे कि जिन ट्रांजैक्शन को लेकर के साहब आप मेरे प्रति ये संवेदना रखते हैं, ये संभावना रखते हैं रादर कि मेरी इनकम एस्केप्ड हुई है, ऐसा कुछ नहीं है, पर अपनी बात को प्रॉपर कागज से सिद्ध करना है, केवल स्टोरी लिखने से काम नहीं होगा, आपको डॉक्यूमेंट देने हैं सपोर्ट में। और यदि आप ऐसा कर पाए तो ये अपॉर्चुनिटी वास्तव में गोल्डन अपॉर्चुनिटी थी, और यदि नहीं कर पाए तो भी डरना नहीं है सर। 148 के नोटिस और आगे 147 में भी आपको जवाब देने के मौके मिलेंगे, पर कोशिश करिए कि आप 148A में प्रॉपर जवाब दाखिल करके अपने मैटर को ड्रॉप करा पाए। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ दोस्तों कि यदि किसी करदाता पे 148A clause D का नोटिस आया है तो वो उसे प्रॉपरली अटेंड करें, विद प्रोफेशनल हेल्प अटेंड करें और यथासंभव रूप से उसे ड्रॉप करा पाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।